Hello Kids! Welcome to our channel Kindergarten Classes आज हम subtraction करेंगे यानिके minus के sum यह है subtraction का sign इसको mind मेरना है आपने पहले हम number line के साथ सीखते है यह हमने number line draw की है ठीक है? तो यह क्या है? 9 पहले हम 0 से लेके 9 तक लेके जाएंगे 9 draw करते हुए यहां तक लेके जाएंगे 9 तक चीक है? उसके बाद यह क्या है? 4 और 4 को आपने back करके count करना है 9 4 तक यानिके 1 2 3 4 तो यहां 4 तक कहा आया? 5 पर तो हमारा answer क्या आ गया? 5 चीक है? 5 5 यह है 3 अब यह देखो आपने यह सोचना है कि यह 5 candies है ठीक है? आपके पास 5 candies है तो आपने जो 3 candies हैं अपने फ्रेंड को दे दी ठीक है? 5 हैं यह आपके पास 5 candies है 1, 2, 3, 4, 5 5 3 इसमें से आपने अपने फ्रेंड को दे दी 1, 2 & 3 3 दे दी तो आपके पास कितनी बची? 1, 2 2 बची ना तो आपने आपका अंसर क्या आया? 2 2 तो आपने आपके लिखेंगे 2 ठीक है? नेक्स हम देखिए यह है 8 यह निके आपके पास 8 candies हैं आपने फिंगर्स पे 8 candies तक काउंट करिए 5 यह है ठीक है आपके हैंड में 5 फिंगर्स हैं 5, 6, 7, 8 यह निके हमारे पास यह 8 candies होगी तो इसमें से आपने 4 candies अपने फ्रेंड को दे दी 1 1 2 3 and 4 4 candies दे दी तो आपके पास कितनी लेफ्ट है? 1 2 3 and 4 यह वाली candies जो आपके पास है तो आपका अंसर क्या आ गया? 4 Next 6 अभी देखो यह 6 है 6 आपके पास 6 candies है 5 यह और 1 इस है यह होगी 6 तो नीचे क्या अंसर डिजिट है? 0 यह निके आप में आपने 6 में से कोई candy अपने फ्रेंड को नहीं दी कोई भी तो आपके पास कितनी हो? 1 2 3 4 5 6 आपके पास कितनी है? जितनी आपके पास 3 उतनी है क्योंकि आपने अपने फ्रेंड को कोई candy दी ठीक है? नेक्स्ट है 4 4 तो अभी आपके पास कितनी candies है? 4 candies है यह रखिए 1 2 3 & 4 यह 4 candies है आपके पास तो नीचे काउंसा digit है? आपने 4 की 4 ही फ्रेंड को देती 1 2 3 & 4 तो आपके पास कितनी candies है? कोई नहीं यानिके आपके पास कोई candy नहीं है तो इसका मतलब आपका अनिसर क्या आएगा? 0 ओके? ओके बच्चे आपने इसके अच्छी से प्रैक्टिस करनी है